Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं रितिका, आपके साथ शेयर कर रही हूं ये paneer की लाजवाब सब्जी। फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है ये सब्जी और जनरली हम बनाते हैं तो लहसुन प्याज डालकर ही बनाते हैं और ये मैंने बनाया है बिना लहसुन और प्याज के, लेकिन बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है फ्रेंड्स। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। और फ्रेंड्स, रेसिपी पसंद आएगी तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पर अगर पहली बार विज़िट कर रहे हैं तो अपना सपोर्ट बनाए रखिएगा फ्रेंड्स, सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि वीडियो के आने वाली हर नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इस यम्मी रेसिपी को। तो फ्रेंड्स, ये मैंने ले लिए हैं ढाई सौ ग्राम paneer है ये, इसे मैंने काट लिया है, इसे क्यूब शेप में काटा है, आप देख सकते हैं इस तरह से। और बिना लहसुन और प्याज के बनाएंगे तो खाली टमाटर लेंगे, अदरक और मिर्ची, लाल मिर्ची है ये। इन सभी चीज़ों को हम पीस लेंगे, एक पेस्ट रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए, मैंने इस तरह से इसे पीस लिया है। और अब हम कढ़ाई चढ़ाएंगे, कढ़ाई में डालेंगे सरसों का तेल। अच्छा गर्म हो चुका है सरसों का तेल, इसमें डाल दिया है मैंने आधा चम्मच जीरा। अच्छे से चटकने देंगे और इसी के साथ हम डालेंगे फ्रेंड्स एक चम्मच बेसन। आप इस तरह से ज़रूर बनाकर ट्राई करें, बहुत ही अमेजिंग सब्जी बनती है ये। तो बस मैंने एक ही चम्मच बेसन डाला है क्योंकि बस ढाई सौ ग्राम paneer थी। और ये डाल देंगे एक आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच मैंने डाला है रेड चिली पाउडर। और फ्रेंड्स, ये है धनिया पाउडर और गरम मसाला, दोनों को मैंने एक साथ मिक्स कर लिया है। बिल्कुल लो फ्लेम पर हम इसे थोड़ा सा भूनेंगे, बहुत थोड़ा सा भूनना है, बहुत देर तक नहीं भूनेंगे इसे हम। तो मसाले हमारे भून चुके हैं फ्रेंड्स। और अब हम इसमें डाल देंगे अपने टमाटर के पेस्ट को जो हमने रेडी किया था और भून लेंगे इसी के साथ। तो बराबर लगातार चलाते रहना है क्योंकि हमने बेसन भी डाला है इसमें, तो लम्स पड़ जाएंगे। तो लगातार चलाते हुए इस तरह से हम इसे भून लेंगे। और ये देखिए, टमाटर हमारे अच्छे से भून चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे अपनी paneer को और धीरे धीरे मिक्स करेंगे फ्रेंड्स, ताकि ये paneer हमारे टूटे नहीं। और ये सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं, लिपट गए हैं paneer पर। और अब हम पानी ऐड करेंगे थोड़ा थोड़ा। तो पहले हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, मिक्स करेंगे, उसके बाद फिर और पानी डालेंगे जितना हमें डालना है। तो पहले मैंने आधा कप पानी डाला, उसके बाद एक कप पानी डाला है। और अब हल्का सा नमक डालेंगे। तो फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा चीज़ें मैंने इसमें नहीं डाली हैं। अब हम डाल देंगे इसमें आधा चम्मच कसूरी मेथी और हाथों से क्रश करके डाल देंगे इसमें।
तो ये लीजिए, कसूरी मेथी डाल दी है मैंने और ढक करके इसे हम पकने देंगे मीडियम फ्लेम पर। और ये देखिए फ्रेंड्स, सब्ज़ी हमारी पक रही है और पक चुकी है ये सब्ज़ी। तो फ्रेंड्स, चार से पाँच मिनट हो गए हैं और सब्ज़ी बनकर बिल्कुल रेडी हो चुकी है और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी है। बिल्कुल आप बता नहीं सकते हैं कि बिना लहसुन और प्याज के बनी है। तो फ्रेंड्स, रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पर अगर पहली बार विज़िट कर रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि जब भी अपलोड करूँ तो आप सभी के पास सबसे पहले पहुँचे। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।